matric inter के जितने भी परीक्षार्थी हैं जो Bihar board से 2022 में मैट्रिक या इंटर की बोर्ड परीक्षा देंगे, तो आपके लिए आप जानते हैं प्रतिदिन जितने भी छोटे या बड़े नोटिफिकेशन Bihar board के तरफ से जारी किया जाता है, उन सभी महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन की जानकारी हम आप तक लाते हैं, ताकि आपसे Bihar board का कोई भी सूचना वंचित नहीं रहे और आपको किसी भी तरह की परीक्षा देने में कठिनाई की सामना नहीं करना पड़े। इसी क्रम में आज भी Bihar board की तरफ से काफ़ी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण कुछ नोटिफिकेशन आया है। पूरे नोटिफिकेशन को विस्तार से समझेंगे, अंत तक बने रहिएगा क्योंकि दो तीन नोटिफिकेशन और सभी नोटिफिकेशन काफी महत्वपूर्ण है। पहला नोटिफिकेशन से आपको यही समझना है कि आप जानते हैं इंटरमीडिएट के छात्रों के जो प्रायोगिक परीक्षा का एडमिट कार्ड है वो जारी कर दिया गया है, लेकिन काफी छात्र छात्राओं का भी एडमिट कार्ड नहीं आया है। अर्थात कि वैसे छात्र छात्राओं जिनके कॉलेज ने उनका सूचीकरण शुल्क अर्थात कि रजिस्ट्रेशन शुल्क अथवा परीक्षा आवेदन शुल्क जमा नहीं किए, वैसे स्टूडेंट्स का आपका प्रैक्टिकल का एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है। तो ऐसे स्कूल कॉलेज को Bihar board ने लास्ट डेट दिया है कि सत्ताईस बारह तक आप जो भी छात्रों का फीस बकाया रखें उन्हें जमा कर दें, और सत्ताईस बारह तक अगर आपका स्कूल कॉलेज आपका फी जमा कर देता है तो आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। और प्रैक्टिकल का जो एडमिट कार्ड आया है देखिए, उसको डाउनलोड करने के लिए छात्र छात्राओं को कोई भी विकल्प नहीं दिया गया है, अर्थात कि प्रैक्टिकल का एडमिट कार्ड आपको जाकर अपने स्कूल कॉलेज से प्राप्त करना है। अगर आपका स्कूल कॉलेज आपको डाउनलोड करके प्रैक्टिकल का एडमिट कार्ड दे देता है तो समझिएगा आपका फीस जो है जमा हो चुका है। अगर नहीं आपका डाउनलोड हो पा रहा है तो समझिएगा आपका भी बकाया है। तो सत्ताईस तक मौका है, अगर सत्ताईस तक आपका स्कूल कॉलेज आपका फी Bihar board तक भेज देगा तो आपका एडमिट कार्ड फिर डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। और ये प्रैक्टिकल का एडमिट कार्ड सिर्फ अभी इंटरमीडिएट के छात्रों का आया है, मैट्रिक के छात्रों के लिए जारी नहीं किया गया है। अगला जो यहाँ पे देखिए महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन है, ये नोटिफिकेशन है आपके जो मॉडल पेपर आया है उसको लेकर। ये काफी महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन है, इसमें परीक्षा पैटर्न और सिलेबस की जानकारी दिया जा रहा है। बताया गया है कि बोर्ड की वेबसाइट पर जारी मॉडल पेपर की मदद से परीक्षार्थी बेहतर तैयारी कर सकते हैं। इंटर के सभी विषयों के मॉडल पेपर जारी, सारे प्रश्नों में होंगे विकल्प। अब ये नहीं समझना है सभी ऑब्जेक्टिव प्रश्न होंगे, ऐसे ही ये पेपर में कुछ भी छाप देता है। इसका कहने का मतलब है कि सभी में छोड़ने का विकल्प मौजूद होगा। अर्थात कि अब आगे देखिए महत्वपूर्ण जानकारी है, मैट्रिक और इंटर का दोनों जारी हुआ है मॉडल पेपर। यहाँ पे बताया जा रहा है कि भौतिकी में कितना प्रश्न ऑब्जेक्टिव रहेगा, कितना का जवाब देना है, जीव विज्ञान में, गणित में, अकाउंटेंसी में। तो इतना हम लोग डिटेल में नहीं समझेंगे क्योंकि ये सभी आप मॉडल पेपर अगर डाउनलोड करके पढ़े होंगे तो वहाँ पे सभी जानकारी आपको क्लियर हो जाएगा। ऐसे आपको टेलीग्राम चैनल अगर आप ज्वाइन किए होंगे तो ये सभी पेपर का कटिंग हम वहाँ पे आपके लिए प्रोवाइड करा देते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखिएगा टेलीग्राम चैनल का लिंक होगा, या टेलीग्राम पर A r career point search करके भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे पेपर मिल जाएगा तो वहाँ से इसको आप पढ़ लीजिएगा। अब महत्वपूर्ण बात की सिर्फ बात करते हैं तो यहाँ पे देखिए जो matric inter का मॉडल पेपर आया है वो क्या जानकारी दे रहा है कि हर प्रश्न में आपको दो गुने विकल्प हैं। दो गुने विकल्प का मतलब मान लीजिए आपका पेपर सौ अंक का है तो ऑब्जेक्टिव आपसे सौ पूछा जाएगा, लेकिन उसमें से पचास का ही आपको जवाब देना है। जैसे इंटर का भौतिकी सत्तर मार्क्स का है तो इसमें आपसे सत्तर ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा, आपको पैंतीस का जवाब देना था। अर्थात कि आधा प्रश्न आपको छोड़ने का विकल्प पिछले साल वाला पैटर्न लागू रहेगा, लघु उत्तरीय में भी उसी तरह, दीर्घ उत्तरीय में भी उसी तरह।
और सबसे महत्वपूर्ण जानकारी Bihar board के तरफ से बताया गया कि मॉडल पेपर के माध्यम से विद्यार्थी प्रश्न पत्र का पैटर्न जान सकेंगे। अर्थात कि मॉडल पेपर आपको डाउनलोड करके तैयारी करना है। जिस रूप में मॉडल पेपर में ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सेट किया गया है उसी रूप में एग्जाम में भी आएगा और जिस स्तर के प्रश्न है उसी स्तर के प्रश्न आएंगे। ये नहीं कि वही प्रश्न आएगा, उसी वहां से देखिए मॉडल पेपर से दो बात की जानकारी होता है कि किस स्तर का अर्थात कि किस लेवल के प्रश्न आ रहा है और उसके साथ साथ आपका कितना ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव रहेगा। और ये जानकारी मैं आपको पहले से देते आया हूं कि अगर आप पचास परसेंट भी सिलेबस पढ़े हैं फिर भी आपको उत्तर देने में दिक्कत नहीं होगा। ये सबसे महत्वपूर्ण बात है कि मान लीजिए कोई ऐसा छात्र है कि जो अभी तक पचास परसेंट ही सिलेबस पढ़ पाया है तो उसको भी देने में दिक्कत नहीं होगा। इसका कारण क्या है कि सोचिए हमको आधा प्रश्न तो छोड़ना ही है, तो मान लीजिए ये नहीं है कि एक ही चैप्टर से सौ प्रश्न पूछा जाएगा। जैसे मान लीजिए आपको मैथ में सौ ऑब्जेक्टिव आएगा, इसका मतलब क्या है कि आपसे मैथ में जो है सौ अंक के ऑब्जेक्टिव आ रहा है, लेकिन उसमें से आपको पचास अंक का ही बनाना है। अगर मान लीजिए आप मैथ में आपका सपोज डेट मान लीजिए पंद्रह चैप्टर है, अगर आप शुरू के आठ चैप्टर या अंत के आठ चैप्टर पर आकर अगर आपका अच्छा से कमांड है तो आप अगर कोई भी सात चैप्टर छोड़ दें तो उस सात चैप्टर का प्रश्न छोड़ भी देंगे तभी आपको इस आठ चैप्टर से ही प्रश्न हो जाएगा पचास ऑब्जेक्टिव, तो आप इसी से जवाब दे देंगे। मैथ का ही नहीं है, सभी विषय में ऐसे ही आइडियाज आप फॉलो कर सकते हैं। अर्थात कि अगर आपका कुछ चैप्टर छूटा है तो उस पर ज़्यादा आपको फोकस रहने की आवश्यकता नहीं है। जो भी प्रश्न जो भी जितना भी आप पढ़ लिए कम से कम पचास परसेंट सिलेबस आप कंप्लीट कर लिए हैं, उसी का अगर कॉन्सेप्ट अच्छा से आप सीखते हैं, बार बार रिवीजन करते हैं, तो पचास परसेंट अगर आप सिलेबस को तैयार कर लिए हैं, अच्छा से तैयार किए, तो उसी के आधार पर आप हंड्रेड परसेंट प्रश्न का जवाब दे पाएंगे, क्योंकि आपसे हंड्रेड परसेंट प्रश्न पूछा जाएगा जिसमें से पचास परसेंट बनाना है, अर्थात कि आधा प्रश्न आपको छोड़ना ही है, तो जो आप नहीं पढ़े उसी को आप छोड़ेंगे। इससे आपको एग्जाम देने में काफी सहूलियत होगा। तो आज के इस पूरे वीडियो के मैं आपको सारांश बता दूं तो आपको क्या समझना है कि इंटर का जो प्रैक्टिकल का एडमिट कार्ड आया है उसके लिए अभी तक छात्र छात्राओं को डाउनलोड करने का कोई भी ऑप्शन नहीं दिया गया है। आपको अपने कॉलेज स्कूल से जाकर प्राप्त कर लेना है, वहां से डाउनलोड करके आपको नहीं मिलता है तो समझिए अभी आपका स्कूल कॉलेज आपका फी जो है बकाया रखे हैं। जिनका भी फी बकाया है उनका एडमिट कार्ड जारी नहीं किया गया है। सत्ताईस तक लास्ट डेट दिया गया है। अगर सत्ताईस दिसंबर तक आपका स्कूल कॉलेज आपका फी भेज देता है तो आपका भी डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि दस जनवरी तक आपका प्रैक्टिकल का एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा। मैट्रिक के प्रैक्टिकल परीक्षा के लिए कोई भी एडमिट कार्ड नहीं आया है। दूसरा नोटिफिकेशन जानकारी दे रहा है इंटर और मैट्रिक के आपका मॉडल प्रश्न पत्र अर्थात कि मॉडल पेपर जारी कर दिया गया है। और मॉडल पेपर में जिस रूप में प्रश्न आया है, जितना ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव पूछा गया है, जैसे आप देख रहे हैं कि ऑब्जेक्टिव दुगुना है उसमें से आधा प्रश्न बनाना है, सब्जेक्टिव में लघु उत्तरीय प्रश्न भी मान लीजिए आठ पूछ रहा है तो चार बनाना है, तीस पूछ रहा है तो पंद्रह बनाना है, इस सब में आधा प्रश्न छोड़ने का विकल्प है। तो ये जानकारी दे रहा है कि अगर आप सिलेबस का अपना तैयारी पचास परसेंट भी सिलेबस अच्छा से पढ़े होंगे, अगर अच्छा से उसका कॉन्सेप्ट सीखे हैं तो आप आराम से हंड्रेड परसेंट स्कोर कर सकते हैं, क्योंकि आधा प्रश्न आपको छोड़ देना है। तो बचे हुए समय में सिर्फ आपको रिवीजन करना है, नया कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं है।
बार बार रिवीजन कीजिए और 50 परसेंट सिलेबस में ही अच्छा से आप कमांड कर लेंगे तो आपका अच्छा रिजल्ट आ जाएगा। आपको मॉडल पेपर को डाउनलोड करके उसी के आधार पर पढ़ाई करना है। मैं कितना बार आपको बता चुका हूं, चाहे आपको किसी भी तरह का Bihar board का न्यूज चाहिए, चाहे प्रैक्टिकल एग्जाम का एडमिट कार्ड का लिंक जैसे ही एक्टिव होगा उसको डाउनलोड करना है, या आपको जो नया ऑफिशियल मॉडल पेपर आया है उसको डाउनलोड करना है, या पिछले तीन चार साल का मॉडल पेपर आपको डाउनलोड करना हो, सेंटअप एग्जाम का क्वेश्चन पेपर, ये सभी जरूर पढ़ लीजिएगा क्योंकि इसी से बहुत सारा प्रश्न आ जाता है। तो उसके लिए आपको A R career point dot com website पर जाना है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, या जहाँ पे आप लोग कमेंट करते हैं वहीं पे सबसे ऊपर देखिएगा मैं A R career point dot com website का लिंक दिया हूँ, वहाँ पे क्लिक करके जाकर आप ये सभी मॉडल पेपर डाउनलोड करके, प्रीवियस मॉडल पेपर भी काफ़ी उपयोगी सिद्ध होगा क्योंकि आप जानते हैं पिछले साल का भी मॉडल पेपर सौ ऑब्जेक्टिव वाला ही था, तो दो साल का मॉडल पेपर आप जरूर डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा। A R career point dot com website link description box और कमेंट बॉक्स में दिया गया है। परीक्षा में कम समय है तो जितना आप पढ़े हैं उसी का बार बार आप रिवीजन कीजिए, आपका बिल्कुल शानदार रिजल्ट आएगा। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।